अगर आप बताना चाहिए हुआ क्या था उसना 2007 और 11 वर्ल्ड कप किस ने जिता है हम सब को बार-बार ये बोला गिए कोई एक इंडिविजुल ने नहीं जिता है पूरी टीम ने जिता है और पूरी टीम ही जिताती है एक ही तस्वीर दिखाई जाती है 1983 की की कपिल देश जी वो ट्रॉफी उठा रहे है मोहिंदर अमानाज जी की भी दिखा दीजिए पाकितान के टीम आपको बहुत मिस करती है वो कहती है कि अब गौतम गंबीद में खेलते हैं अज़ हमेरे साथ इस बेहत खास का रिक्रम ने एक ऐसी ता किया करती हैं आप लोगों ने उनको रोना पाड़ रहा है प्लेए कि आप लोगोंगा अज्विश्यक करती है कुछ लोगों को सियासत पसंद होती है और कुछ लोगों को youth icons में interest होता है तो आज हमारे साथ इस बेहत खास कारिक्रम में एक ऐसे शक्स मौजूद है जो इन तीनों का perfect combination है बाइ नेचर तो ये काफी गंभीर है लेकिन बात जब aggression दिखाने की आती है तो बल्ले से लेकर जबान तक विरोधियों का इनके सामने टिकना बेहत मुश्किल हो जाता है इनकी personality का एक और पहलू है और वो है जन सेवा यानी social service करोना के दौर में इनोंने लोगों की काफी मदद की तो आईए मिलते हैं T20 World Cup 2007 World Cup 2011 जितने वाली जीतने वाली भारतिये टीम के शानदार सदस्थ से KKR को दो बार IPA विजेता बनाने वाले पूरवी दिल्ली के संसत अर्जुन अवाडी और पदमश्री गौतम गंभीर से अभिनंदन आपका गौतम गंभीर हमारे साथ है लेकिन आगे बढ़ने से पहले सवाच पर हम आगे बढ़ेंगे लेकिन इनकी शक्सियत से जुड़ी कुछ एहम पहलू देख लेते हैं जान लेते हैं समझ लेते हैं एक ऐसा शक्स जो खुद तकम बोलता है लेकिन उसकी परफॉर्मेंस का शोर हर दरफ सुनाई देता है पिछ चाहे क्रिकट की हो या सियासत की गंभीर की पारी जोरदार होती है और उसकी कवाः 2011 वर्लकप की ये तस्वीर देती है कहा जाता है कि अगर गंभीर न होते तो शायद 2011 वर्लकप भी भारत के नाम नहीं होता IPL में गोलकाता नाइट राइडर्स ने अब तक दो बार खिताब पर कबजा किया है और ये दोनों खिताब गौतम गंभीर की कप्तानी में हासिल होए लेकिन शान्त से दिखते गंभीर पाकिस्तान के खिलाब गजब का अगरेशन दिखाते रहे हैं फिर चाहे ये बल्ले से हो या जुबान से जब जब पाकिस्तान से मैच होता था हम गौतम गंभीर को खुला छोड़ देते थे कि गौतम आप समालो क्रिकेट की पिछ के बाद अब सियासत की पिछ पर भी गौतम गंभीर का अगरेशन देख लीजे वो जो आम आदमी पार्टी के लिबाज में तुकलक बनके दिल्ली की कुरसी पे बैठके पूरी दिल्ली और देश की जनता को ठग रहे और जब कोरोना का दौर आया तो लोगों की सेवा में इन्होंने जी जान लगा दी और सेवा का ये भाव लगातार जारी है मात एक रुपए में लोगों को भरपेट खाना देने के लिए गौतम गंभीर में जन रसोई की शुरुवात लिकिन आज इस शो में हम गौतम गंभीर का वो सच दिखाएंगे जिसे आज तक दौरिया ने नहीं देखा तो अगले एक घंटे में गौतम गंभीर के साथ देखिए ये सुपर स्पेशल शोग तो सियासी पिपर गौतम गंभीर की पारी तक गंभीर साथ आपका विरंदन है और मैं सवालों का सिंसला शुरू करूं तो पहला सवाल आप से यह मैं पूछता हूं पंदरा साल लंबे अंतराश्री क्रिकेट का आपका करियर है और दिसंबर 2018 में आपने पॉलिटिक्स में एंट्री कर दी तो आपकी नजर में बहतर क्या है पॉलिटिक्स या क्रिकेट आपके पहले बहुत मुझकल सवाल पूछ लिए हैं गुगली डाल दिए हैं देखें मैं भी चीज होती है कोई भी इवेंट होता है तो लोग सिरफ कमरे में बैठके उसके बारे में ट्वीट करते हैं लेकिन अगर आप में दम है कि जमीन पे उतरके चिस तरीके से आप देश को देखना चाहते हैं उस तरीके से आप जमीन पे उतरके अगर देश को आगे लेके ज अगर हम politics की बात करें तो दिल्ली का तापपान तो बहुत बड़ा हुआ है और उसका असर हमें राजनीती में भी दिख रहा है, politics में भी दिख रहा है, आपने एक अभियान शुरू किया है, जूटा कही का अभियान छेड़ी आरविंद केजरिवाल के खिलाब, क्यों? देखे, मैं कोछ चार साल हुए है, politics में, लेकिन वादे जो आठ साल पहले दिल्ली की जनता के साथ किये गए थे, वो वादे मैंने नहीं किये थे, वो दिल्ली के मुख्य मंतरी नहीं किये थे, वो और on record है, इसमें कोछ छुपा नहीं है, कि सौ, स्कूल, कॉलेज, हॉस्पि क्यों नहीं देते, आप ये बताईए, आपने पिछले आठ साल में कितने स्कूल, कॉलेज, हॉस्पिटल खोले हैं, जब आप उनसे ये सवाल पूछते हैं, तो उनके पास जवाब नहीं होता, एक सवाल, इसलिए मैं पूछ रहा हूँ कि वैसे तो आप बड़े शांत रहत किया, और कहीं ना कहीं मुझे याद है, जब पहली बार दिल्ली के मुख्यमंत्री एलेक्शन लड़ रहे थे, और ये शायद बहुत बार आम आदमी पार्टी इसको बोलेगी भी और चलाएगी भी, कि मेरी मदर ने भी उनको वोड दिया था, मेरी मदर को भी ये लगता थ वो तस्वीर को प्ले कर लेते हैं, ये तस्वीर आ रही है, अब आप देखिए इस तस्वीर में क्या हो रहा है, आप पीछे खड़े हैं, अर्विंद केजिरिवाल खड़े हैं और एलजी साब खड़े हैं, एलजी साब उनको हाथ से पीछे कर रहे हैं और इसी कारेक्रम मे असलब आपने एक चीज़ बना दी ना तो लोगों को उसकी तारीफ करनी चीज़ आप अपने मूँ खोल खोल के उसकी तारीफ करेंगे देखिए हमने बनाया है साड़े चार सो करोड की युनिवरस्टी आपने चारिस करोड रुपे दी और आपने बनाया है जब कभी ऐसी चीज़ हुई है तो ये अंत बहुत पास है इस चीज़ का आप करें अंत बहुत पास है लेकिन केजरी बाल भावुक भी हो गए थे मनीज सिसूडिया को याद करके वो तस्वीर बेर दिखाना जाता हूँ वो काफी रोए मतलब इमोश्टल हो गए और उन्होंने बोला कि मुझे आज मनीज सिसूडिया की याद आ रही है ऐसा आप लोग उने क्या कर दिया है कि वो भावुक हो गए है वो क्लिप देख लेते हैं आडियो प्ले करिए ज़राइस जी जी हलका एम्बेंस सुन सकते हैं जिसमें केजरिवाल की आखों में हासू है ऐसा क्या करती है आप लोगों ने उनको रोना पड़ रा काश ये इसी तरीके से रोते जब इन्होंने मेरे अगेस्ट अलिगेशन लगाई थी जब मैं अपना election campaign में जब मैं politics में आया ही आया था और आप सब जानते होंगे किस तरीके की allegation लगाई थी और जो education minister है आज दिल्ली की उन्हें नहीं allegation लगाई थी कि मैंने कोई pamphlet फेरा आया था आतिशी मार लेना है उससे दो महीने पहले मुझे पादमर्श्री का वाड मिला था और दो महीने बाद मेरे ओपर क्या क्या allegation लगी थी काश दिल्ली के मुख्य मंत्री इस तरीके से उस दिन भी रोई होते हैं और बीजेपी ने क्या सोडिया भगत सिंग है मनीशी सोडिया देखो मैं आपको बताता हूं एक साइस पॉलिसी इग्जाट के हैं यहां पर यूथ भी बैठा है एक साइस पॉलिसी लेके आने का मतलब सिर्फ यह था कि दो पसेंट से बारब पसेंट कमिशन बढ़ाने का सिर्फ मकसद यह था कि आप पैसे कमाके पंजाब में गोवा में बाकी स्टेट्स में एलेक्शन लड़ सको अगर आप इतने ही साफ सुतरे थे अगर आप इतने ही भगत सिंग जी को अपना अदर्श मानते हो तो फिर वो एक साइस पॉलिसी वापस क्यों ली गई हमने तो सिर्फ एक सवाल पूछा था कहीं अगर स जो डेपिडी सीएम थे उनको अभी तक क्यों नहीं मिल रही है बेल ओपन एंड शट केस है जब पैसा कमाया है गलत तरीके से पैसा कमाया है तो फिर जंग आपकी सिर्फ तिहार जेल में ही है अर्विन केजरी वाले ने अपने घर में पंतालिस करोड उपे खर्च करें और सवाल पैसे का नहीं है सवाल वक्त का है टाइमिंग का है जिस वक्त दिली की जनता करोना की वज़े से घरघर भटकरी थी उस वक्त पे अगर आपके दिल में थोड़ी सी भी इंसानियत या फिर एमोशन है दिली के प्रति और इस देश के प्रति तो आप यह कह सकते थे आप चार साल बाद भी कर सकते हैं अभी जो पैसा लग रहा है चाहाँ वो एक करोड रुप्य हो सकते पीडेवलूडी वेकारा ने जबरदस्ति कर दिया हो कोई चीज जबरदस्ति होती है मेरे घर में कोई जबरदस्ति घुचके इन और रेनोवेशन नहीं सकता मेरे बंग क्रिकेट के लिए बहुत अच्छी जगा पर भी रुके होंगे मतलब कभी देखा 8 लाग का परदा खुल जा सिंसिं टाइप का दर्वाजा देखे यह अपने आपको आम आदमी पाटी कहते थे आम आदमी कहते थे अपने आपको यह याद रखना बहुत जरूरी है यह जब क्रिकेट गिरी की बात कर लेते हैं आप आई पिल की लखनाव सुपर जाइंट्स के मेंटोर हैं क्या आप मांते हैं कि आई पिल ने क्रिकेट की तकदीर और तस्वीर को दोनों को बदला है जहां बिलकुल एक क्रिकेटर का टेनियर सिर्फ 35 या 36 साल तक कही होता है हम बॉल आखो बच्चे हजारों बच्चे खिलते हैं क्रिकेट तो उनके लिए फानाशल सेक्यूरिटी कितनी इंपॉर्टेंट है उनको भी अपना घर परिवार माबाप को देखना है आई पील ने वह प्लाटफॉर्म वह फानाशल सेक्यूरिटी उन बच्चों को दी है इंडिया लगता है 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 सच्चाईया है और यह सच दुनिया के सामने आना चाहिए जी हमारा देश टीम ऑपसेस्ट देश नहीं है इंडिविज्वल ऑपसेस्ट देश है हम इंडियूजीड को अपनी टीम से बड़ा मानते हैं बाकी देशों में चाहें इंगलेंड ऑस्ट्रिलिया न्यूजिलेंड में टीम बढ़ी है इंडिविज्वल बढ़ा नहीं है और यह जो सारे स्टेक होल्डर्स हैं ना इंडिन क्रिकेट के ब्रॉडकास्टर से लेके बीडिया से लेके सबसे लेके अलिटिमेटली अनफॉचुनेटली यह एक पियार एजिंसी बनके ब्रॉडकास्टर नहीं हैं सिर्फ तीन लोगों को पूरा दिन दिखाएंगे आपने पचास रन बनाए मैंने पचास रन बनाए पूरा दिन अगर आप मुझे दिखाएंगे तो सारी जनता को यह लगेगा मैं ही स्टार हूं आपको क्या बोला जाएगा कि आप बड़े अंडर रेटेट खिलाडी हैं अंडर रेटेट किस कौन बनाता है अंडर रेटेट प्रॉडकास्टर ही तो बनाता है सोशल मीडिया ही तो बनाती है expert ही तो बनाता है, अगर मेरे बारे में पूरा दिन बोला जा commandments के बारे में नहीं बात करी जाएंगे, आपने भी उतनी मेंने मेंने मेंनत करी है। अगर आपकी performance को आपको credit नहीं दिया जाएगा तो हमेशा आप underrated ही रहेंगे और यह सबसे बड़ी सचाई है और तब ही हम आगे जाके बहुत लंबे समय से अभी तक ICC tournament इसटे नहीं जीते क्योंकि हम individuals के साथ इतना जादा obsessed है जो much awaited सवाल है मैं उस पर आऊंगा थोड़ी देर के अंदर लेकिन आपकी अगला segment है उसमें आपको छे किलारियों की तस्वीर दिखाऊंगा और आप से जानने की कोशिश करूगा वो दो सेट में आएगी कि आपको इन में से कौन लगता है जो इंडिया खेल सकता है मुझे लगता है तिलाक वर्मा के possibility है और तिलाक वर्मा मैं उनको जानता नहीं हो किस तरीके के individual है लेकिन जितना थोड़ा बहुत मैंने IPL में सुना है कि बहुत hard working है और जिस तरीके से उन में काबलियत है अगर वो मेहनत करते रहेंगे सबसे ज्यादा important है कि अगर वो कुछ भी बनने की जरूत निये उनको शुमन गिल ही बनने की जरूत है और मैं कभी बहूं यह नहीं मानता यह सवाल पहले भी हाझने टाइम पे भी पूछा जाता था कि क्या ре अगले युवराज सिंघ बन सकते हैं किसी को कुछ बनने की जरूत नहीं है आप सिरफ अपने या शास्वी जैसवाल को इंडिया की T20 टीम में होना चाहिए और सिरफ एक टॉर्नमेंट के लिए नहीं अगले वर्ड कॉप के लिए भी अगले वर्ड कॉप के लिए और रिंकू सिंग की कहानी बड़ी इंस्पारिंग है कुछ बताना चाहिए इंस्पारिंग है और उन्होंने प्रदशन भी बहुत अच्छा किया लेकिन वक्त दीजिए एक सीजन में किसी को सिलेक्ट मत कीजिए उनको जाके डुमेस्टिक सीजन में रन बनाने दीजिए अगले सीजन में फिर आईपियल में रन बनाने दीजिए और फिर उनको अगर आप देखते हैं कि वो तना consistently बनाते हैं रन तब उनको international cricket में सोचिए हमारे हैं problem क्या होती है कि हम दो महीने IPL को इतना seriously ले लेते हैं जो भी अच्छा करता है इसको इंडिया खिला दो यशास्वी जैसवाल ने सिर्फ IPL में अच्छा नहीं किया तुमेस्ट्री क्रिकेट में 200 बनाए तीन सो बनाए वन डे क्रिकेट में 200 बनाए विजे हजारे में तो यह जो यह जो IPL में किये यह सिरफ icing on the cake था इसलिए यशास्वी जैसवाल को तीनों in fact format में होना चाहिए चलिए मेरा अगला सवाल यह है कि एक तो official ट्रोलिंग होती है एक unofficial ट्रोलिंग होती है official ट्रोलिंग में बोलता हूँ जिसमें हम देखते हैं कई बड़े-बड़े लोग ट्रोल करते हैं किसी व्यक्ती को मैं हमने latest देखा नवीनुल हक को ट्रोल किया गया उस हद तो तब हो गई जा शुवन गिल की sister को ट्रोलर्स ने ट्रोल किया what you have to say on that that's a very very valid question that's a very important question as well और यह question आप लोगों के लिए मैं बहुत strongly believe करता हूँ कि आगे आने वाले समय में अगर इस देश में जो सबसे सबसे बड़ा कारण बनेगा youth का depression का वो है social media अगर youth depression में जाएगा तो वो social media है और कोई इसके बारे में बात नहीं करेगा वो चीज सच नहीं है जो खरीदी जा सके आप trolls खरीच सकते हैं आप followers खरीच सकते हैं आप bots खरीच सकते हैं तो जो चीज बिकाओ होती है वो सच कैसे हो सकती है social media पर अगर आप रहना चाहते हैं आप रहिए मैं मना नहीं कर रहा कि आप social media पर मत रहिए लेकिन social media को अपनी जिंदीगी का part मत बनाइए आपको बुरा लगा है जब शुब्मन गिल की सिस्टर को ट्रोल किया गया जब नवीनुल हक के साथ ही हुआ देखें आइफील बाट फॉर एवरिवान नॉट अली शुब्मन गिल, नॉट अली नवीनुल हक, फॉर एवरिवान जो ट्रोल कराते हैं उनके लिए भी और जो ट्रोल होते हैं उनके लिए भी क्योंकि जो ट्रोल करवाते हैं वो भी एक दिन ट्रोल होंगे मैं पैसे खर्च करके बहुत बार यह सवाल मुझसे पूछा गया है अमीज जी और ये बहुत वैलिट सवाल है इसले शायद मैं थोड़ा वक्त लूँगा कि आप क्यों नहीं सोचिल मीडिया पर पैसे खर्च करते हैं और लोगों को ट्रोल कराते हैं या लोगों के लिए नेरेटिफ क्रिएट करते हैं और शायद मैं बहुत लोगों से जादा पैसे खर्च कर सकता हूं जो लोग इस तरीके से पैसे खर्च करते हैं ट्रोल करवारे के लिए डूसरे की इमज खराब करने के लिए मैं कर सकता हूं लेकिन मैंने अपनी जिन्दची सच पे जीने किया प्रामिस किनी हों पांच 5aramas 5単ा लोगों को रोज अगर एक रुपे जो भूके हैं, उनका पेड भरना बहुत जरूरी है क्योंकि मेरे घर में दो छोटी बच्जी है कल जो वो बड़ी होंगी तो उनको ये बोला जाएगा, अगर उनसे ये पूछा जाएगा कि आपके फादर किस तरीके के व्यक्ती थे तो उनको खड़ा के ये बोलने में हिम्मत होनीचे कि वो रोज 5,000 लोगों को खाना खिलाते थे 5,000 लोगों को ट्रोल नहीं कराते थे ये आपके बहुत स्ट्रॉंग मेस्ज दिया है अगर आप आपके पास पैसे जादा हैं तो आप ट्रोल मत कराइए लोगों को खाना खिला दीजिए लेकिन एक समस्या बड़ी है और इन सबकी भी होगी और व्यूर्स है हमारे उस पार टेलिविजन स्क्रीन पे देखना है जो करोडो दर्खशक न्यूज 18 के माध्यम से आपको देखेंगे उनकी भी होगी ये समस्या कि आजकर रील का जमाना है हर आधमी वो 40-50 सेकंд में सब कुछ कर लिना चाता है वो 40-50 सेकंड में गौतम गंभीर बनना चाता है वो 40-50 सेकंड में अक्शिय खुबार बनना चाता है ऐसे कैसे हो जाएगा मुझे जी आप बहुत गलत व्यक्ति से सवाल पुछे क्योंकि मैंने अपनी जिंदगी में आज तक कोई रील नी बनाई आप आप जाके देख सकते हैं जो भी मेरे सोशिल पीडिया काउंट से कि मैंने एक बी बनाई हो मुझे रील बनानी आती ही नहीं है जैनुरी आप देख सकते हैं डांस करना आता है आपको बैसे नहीं थे घर पे तो करा होगा मतलब इस्थार्स को देखते हैं कि क्रिकटर्स को देखते हैं जो रील साही अपना जीवन चला रहे हैं देखें मैंने जैसे बोला था मैंने बहुत important message दे दी है आप social media पे रही हैं मेरी बात मत सुनिए कि मैं क्या चाता हूँ आप किस तरीके से social media को देखते हैं वो जरूरी है क्योंकि addiction किसी भी चीज़ की बहुत बुरू है चाहे वो addiction किसी भी चीज़ की चलिए अब मैं एक ऐसे सवाल पर आता हूँ जो शायद आपसे कई बार off the record पूछा गया होगा लेकिन पहली बार ये on record मैं पूछ रहा हूँ आपसे एक मई की रात जगा थी लखनव का इकाना स्टेडियम IPL मैच था लखनव सुपर जाइंट्स और RCB का उस मैच के बाद ऐसा क्या हुआ था कि उसकी चर्चा अभी तक और सायद कितने और महीनों तक होती रहेगी देखे मेरी cricket field में बहुत लड़ाईयां हुई है ऐसा नहीं है कि पहले लड़ाईयां नहीं हुई है लेकिन मैंने हमेशा उस लड़ाई को या argument को cricket field तक ही सीमत रखा है दो लोगों के बीच में argument हुआ और वो cricket field तक ही रहना चाहिए उसके बाहर नहीं जाना चाहिए बहुत लोगों ने बहुत चीज़े बोली बहुत लोगों ने TRP के लिए बहुत चीज़े डिमांड भी करी कि आप interview कर लीजिए आप clarify कर लीजिए जो चीज दो व्यक्तियों के बीच में हुई है उसको clarify करने की कोई जरूत नहीं है और वो cricket के field में हुई है मैदान के बीच में हुई है अगर off the field भी होती या भार भी होती तो उसको आप लड़ाई कहते हैं heat of the moment दो व्यक्ति अपनी टीम के लिए respectively जीतना चाहते हैं और दोनों के पास right है जीतने का लेकिन अगर आप बताना चाहिए हुआ क्या था उस रात देखें मैं सिर्व इसको इतना elaborate करूँगा और इससे जादा नहीं करूँगा कि जो मैंने किया वो मैं इसको बिल्कुल endorse करता हूँ क्योंकि मैं उस व्यक्ति के लिए करा था जो उस मैच में बिल्कुल ठीक था अगर मुझे लगता था कि नवीन उलहक ने कुछ गलत नहीं किया था तो वो मेरा फर्ज बनता था कि उस व्यक्ति के साथ खड़ा होना और वो मैं आखरी दम तक खड़ा हूँगा चाहे वो नवीन उलहक हो चाहे यहाँ पर आप में से कोई भी होगा अगर मुझे लगता है कि आप ठीक हो तो मैं आपके साथ खड़ा हूँगा और यही मुझे सिखाया गया है और यह मैं हमेशा करूँगा और इसी तरीके से अपनी जिन्दगी जीता हूँ बहुत लोगों ने बहुत चीजे बोली कि नवीन उलहक को सपोर्ट करे हैं अपने प्लेयर को सपोर्ट नहीं करे कोई मेरा और दूसरे का प्लेयर नहीं था अगर मेरी टीम का प्लेयर भी गलत होता है तो मैं उसके साथ कभी भी नहीं खड़ा होता अगर मुझे लगता था कि वो ठीक थे तो मेरा पूरा फर्ज बन दाता है आपने स्टेंड लिया बिल्कुल और मैं हमेशे अपनी जिन्दगी इसी तरीके से जीता हूँ और जीता रहूँगा लेकिन आज के दौर में लोग स्टेंड लेने से डरते हैं और मैं एक सवाल आपसे पूछत आता हूँ और ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ कि इस पर बहुत सारी चर्चाएं हुई बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिखा बहुत सारे लोगों ने मीडिया में भी बहुत कुछ बोला मैं डिटेलिंग में नहीं आऊँगा लेकिन विराट कोली और गौतम गंभीर का र लोग कह रहें कि देखा हूँ ये में नामली अपने रिष्टे एक्सप्लेन नहीं करता है। यह सवाल मुझसे ना मेस धूनी के लिए भी पूछा जाता था कि आपकर मेस धूनी का क्या रिष्ट है जो रिष्टा मेरा मेरा मुराट कोली का आई मेरी लड़ाई विराट कोली या MS धोनी या XYZ किसी खिलाड़ी से परसनल नहीं है लड़ाई सिरफ मैदान के बीच की है वो भी जीतना चाहते हैं और मैं भी जीतना चाहता हूँ और वो लड़ाई मैदान तक ही रहनी चाहिए मैं आज भी उन सारे खिलाड़ीों की इज़त करता हूँ जिनके साथ मैं खेलाऊँ चाहिए वो एक मैच खेले हूँ चाहिए वो सवा मैच खेले हूँ क्योंकि अपने देश के लिए एक मैच खेलना मुझे पता ही कि कितनी मेहनत लगती है जब आप अपने देश एक सो चालेस करोर देश वासियों को रिप्रेजेंट करते हो तो उसका समान उसकी इज़त करना बहुत जरूरी है तो मैं हर उस खिलाड़ी का समान करता हूँ मैं उस बात की रिस्पेक्ट करता हूँ लेकिन क्योंकि अब मैं फील्ड की बात नहीं करता हूँ एक बात बताईए आप लोग वर्ड कप खिलते थे युवराज सिंग मुहमत के फिराट को ली सचिन तेंदुलकर मतलब वो नाम जो कि भारते क्रिकेट के मतलब बुलंच सिता वह उन रिकॉर्ड बोला है कि एक महीने हम साथ आफरिका थे टी-20 वर्ल कप के लिए और श्याद एक महीने मैंने और सेवाग ने इक अठे लण्च और दिनर किया था और हमने एक ही ओडर किया सेम खाना एक महीना एक ही खाना आख वह जब भी मैंने रूम स्रुर्विस मैंने एक खान ओर किया कौन पालक और दाल मखनी यह मैंने 20 दिन सेंव लॉंच और डिनर कियो निए इसके अलावा इर्फान पथान भी है यूlation' तो बहुत खाने के शौकीन है और पेस्ट्री में वो खाना मंगवाते हैं भार से केक्स मंगाते हैं पेस्ट्री मंगवाते हैं तो इर्फान पथान को बहूँ शौक है गाता हुआ है मैंने सुनया वो एक दिंद बार्ट बिर्यानी खा रहे थे और क्रिकेट मैच ता बॉलिंग करनी थी शायद सचिन तंजिलकर ने उनको काफी गूर के देखा कि इतना तुम कैसे खा रहे हो नहीं वो खा सकते था और उसके बाद उसी तरीके से गेन बाजी भी कर सकते हैं चलिए आगे आगे बढ़ते हैं और पार्टी का शौकीन कौन था वो सवाल का जबाब अपनी दिया आपने देखे मैं नहीं था था कौन बोबता ही है युवराज सिंग था अरबजन सिंग था जहीर खान बहुत बहुत खिलाडी है ऐसे नहीं है कि एक दौबर युवराज सिंग की तरीकी के पस्टनावलिटी थी लेकिन कमाल के खिलाडी भी थे युवराज सिंग मुझे लगता है हिंदोस्तान की क्रिकेट के फिर अगेन अंडरेटेड इसले कहूँगा क्योंकि मीडिया ने उतनी उंकी तारीफ नहीं करी जितनी बाकियों की करी शायद दो वर्ल्ड काप अगर किसी ने जिताए हूँ वो युवराज सिंग थे मुझे लगता है कि वाइड बॉल क्रिकेट के सबसे बहतरी इन बल्लेबाज इंदोस्तान की हिस्ट्री में अगर कोई हूँ है तो वो युवराज सिंग हूँ है और एक और बात क्योंकि युवराज सिंग की बात चली है तो दूर तक जाएगी और युवराज सिंग को कैंसर हो गया था लेकिं वो तब भी खेलते रहे थे इसलिए युवराद सिंग के लिए तालिया इस बंड से बनती है तो चर्ली के रहे हैंAL S sino d Although तर नी युज़ा करे डिर आनग पने के ऊपैस क। पार डिल्ली के ले खेलते था वो अंडर 19 इकट़े के लिए फिर रंजी ट्रॉ अगेंस किफे ले मैंने उससे ज़ादा टालेंटेट खिलाडी आज तक मुझे नहीं पता आगे क्या होगा आज तक अभी तक हिंदोस्तान में पैदा होता हुआ नहीं देखा बहुत अनफॉचनेट थे कि वो 108 स्माश नहीं खेल पाई क्योंकि वो उस एरा में खेला था जब विरिंदर सेवाग मैं राहूल राहूल द्रावेट सचिंटन डूलकर वीवेस लक्षमन सौरव गांगुली थे और एमेस धोनी थे वो स्टेस्ट टीम में युवराद सिंग को मिडल और में उतनी जगा मिली नहीं तो युवराद सिंग ऐसे खिलाडी थे कि शायद कितने ही रिकॉर्ड वो तोड़ते वो खुद नहीं जानते और आपने जहां तक सवाल किया मैंने वो देखा था किस तरीके से वो सफर कर रहे थे 2011 में उसके बावजूर जिस तरीके की उनकी परफॉर्मेंस रही है वो हमेशा ही कहते हैं कि मैंने वर्ल कॉप जिताया लेकिन मेरा मानना ये था कि हमारे को वर्ल कॉप तक फाइनल तक अगर कोई लेकर आया चाहिए वो टी-20 वर्ल कॉप हो या वो 2011 का वर्ल कॉप हो तो युवराद सिंग दोनों टौनमेंट में शायद मैन आफ टौनमेंट ए वो ये फिर अनफॉटने है कि हम बात करते हैं जब 2007 विल काप की तो कियों नहीं लेते किंहों नहीं लेते कोई नहीं होता अंडरेटेट सिर्फ प्यारों बड़ा दिखाने का प्रयास होता है यह आपको भी पता है यह आपको पता है कि 2007 और 2011 वर्ल्ड कप किसने जिता है हम सब को बार बार यह बोला गिये कोई एक individual ने नहीं जिता है पूरी टीम ने जिता है और पूरी टीम ही जिता आती है कोई बड़ा tournament एक व्यक्ति नहीं जिता पाता अगर जिता पाता तो आज भारत श़र्ट पांच यद दस वर्ल्ड कप जी चुका होता एक बात तो ये भी कही जाती है मैं आऊंगा इस विशे पर कि 20183 में जो हम वर्ड कप जीते हैं उसमें कपिल देव और मोहिंदर अमर्नाथ का बहुत बढ़ा रोगा कितने लोग बात करते हैं मोहिंदर अमर्नाथ की आप बताईए यह पर हम सब जानते हैं जानते हैं इन में से एक भी व्यक्ति से पुछे कि मोहिंदर अमर्नाथ की आपने कितनी बार तस्वीर देखी है मोहिंदर अमर्नाथ जी कि क्या प्रफॉर्मस फी वर्ड का फाइनल में आपने सिर्फ कुछ कहना चाहिए कि ट्रॉफी उठाते वे देखा है ना कपिल देव ज मोहिंदर अमर्नाथ जी की भी दिखा दीजिए दो नो सेमी फाइनल और फाइनल में मैंनोदर मैश थे नियाज इस वाध्यम से मतलब पर एक बड़ा रोल जिनका बाना जाता है कुछ क्लिकेटर्स विग्यापन में पान मसाले की एग कर रहे हैं ने रोल मॉडल बहुत सोच समझ के चिनना लेट सी वाट हैपन अंकित तेवारी गॉलिंग दुगतंगंभी वड़ा शौट वड़ा शौट झालि मतलब के लेग चोर स्के lijते झातंगंभी जली प्राइब झालि भंड बहुत सकतब के बान थाफाल शौरो क्यात्मCloud झाल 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 क्यों पढ़ गई डिस्गस्टिंग इंडिसपोइंटिंग सिरफ दो वर्ट कहना आप कहरें डिस्गस्टिंग इंडिसपोइंटिंग क्यों इसलिए क्योंकि मैंने अपने जीवन में कभी यह नहीं सोचा था कि कोई खिलाडी एक पान मसाला की याड करेगा और डिसपोइंटिंग इसलिए क्योंकि मैं बार वार एक ही चीज़ कहता हूँ और कहता रहूंगा कि अपने रोल मौडल बहुत सोच्ट समझ के चुन्ना नाम जरूरी नहीं है काम जरूरी है कोई भी हो आप अपने नाम से नहीं पैचाने जाते हैं आप अपने कामों से पैचाने जाते हैं करोडो युवा उनको देख रहे होंगे और पैसा इतना important नहीं है कि आप किसी पान मसाले की याड़ करेंगे बहुत और तरीकें पैसा कमानेगे और शायद अगर थोड़ा पैसा छोड़ना भी पड़े क्योंकि आप बहुत युवाओं के रोल मॉडल है तो छोड़ने की हिम्मत होनी चाहिए और मैं अपने आपको कोई उस शैली में नहीं लेके जाना चाहता है 2018 में जब मैंने step down किया था Delhi Capitals की Captaincy से तो मैंने 3 करोड रुपे छोड़े थे और वो 3 करोड रुपे मैं ले सकता था लेकिन मैंने इसलिए छोड़े थे क्योंकि मैं हमेशा ये मानता हूँ आप पान मसाला की आड़ कर रहे है अमीज जी आप बताइए अक्षे कुमार ने आड़ करी फिल्म स्टार आड़ करते हैं तो हम इतना उनके बारे में उनको क्रिटसाइस करते हैं तो ने अपॉलजज़ किया था और आप देश भक्ती की बात करते हैं आप नाशनलिजम की बात करते हैं आप इंडिया फर्स की बात करते हैं आप देश को महान बोलते हैं आप भी तो करोड़ो लाखुल बच्चों की रोल मॉडल ने हैं क्या सीख रहे होंगे वो बच्चे कल अगर 21 साल का बच्चा या 22 साल का बच्चा या फिर कोई युवा खिलाडी पान मसाले की यार्ट करने लग जाए क्या किसी में दम होगा उसको मना करने का वो भी तो कल उठके ये कह सकते हैं कि आप भी तो करते थे आपने भी तो लेजंड्स कर रहे हैं आपने भी तो करा था तो आप क्या ट्रेंट सेट करें चोड़ने की हिम्मत कि आपके तो दोस्ता है फोर्म ठाके नहीं बोल सकते कि क्यों करा आप लें देखिए वह बहुत परस्नल है वह बहुत परस्नल डिसेजन है और एक व्यक्ति कि सबसे बड़ी कि शक्ति होती है छोड़ने की हिम्मत कि आप में वह शक्ति है कि आप कोई चीज छोड़ सकें लेना तो सब कुछ हर चीज चाहता है शाद मैं भी चाहता हूंगा कि मुझे सब कुछ मिल जाए लेकिन बहुत कम ऐसे व्यक्ति होते हैं जो छोड़ने की हिम्मत रखें और आपने बहुत अच्छा क्योंकि में को नहीं लगता कि कोई और मीडिया ने कभी भी इस बारे में किसी से कोई सवाल पूछा होगा क्योंकि यह सवाल इसलिए जरूरी है कि यह क्रिकेटर्स हैं यह भारत में बड़े रोल बॉडल होते हैं लोग नेताओं से जादा एक्ट करने का तो आप उनसे भी सवाल पूछूंगा में को मौका मिलेका तो मैं जरूर सवाल पूछूंगा और वो दोनों भी लेजंड है और मुझे उमीद है कि निश्चित तोर पर वो भी इसको सुनेंगे लेकिन अगला सवाल जो मेरा वो है यह कि हम क्रिकेट को लेकर बहुत क्रिटिसाइज किया गया है और मैं हमेशा मानता हूं कि कोई क्रिकेट माच कोई भी इवेंट हमारे जवानों की जिंदगी से बड़ा नहीं है कोई भी कोई भी इवेंट और यह रियालेटी है किसी तरीके का इवेंट चाहे वो आपने जैसे ही बोला उदर जो भारत माता क की जाएके नारे आ गए यही पब्लिक सेंटिमेंट है और फिर आप मुझसे अगला सवाल यह पूछेंगे कि क्या पाकिसान को इंडिया से वर्ल्ड काप खेलना चाहिए देखिए वर्ल्ड काप और बाइलाटरल में जमीन आसमान का फरक है बाइलाटरल दो देशों के बो दो बोर्ट कांट्रोल करते हैं तो जहां बी आइसी की एवेंट्स में किसी तरीक के का कोई रोल नहीं होता तो जब ये सोशिल मीडिया बाके जगाओं पर बोला जाता है ना कि देखिए फिर भारत ने खेलना शुरू कर दिया या फिर एक व्यक्ति ने बोला थे कि नहीं ह कि मर्जी है पीसीबी के हैसियत कैसी है वैसे देखिए मैं पीसीबी के बारे में नहीं जानता और अगर किसी से भी आप सवाल पूछेंगे तो सिरफ भारत ने नहीं बोला इंफाक्ट श्रीलंका ने मना कर दिया अफगानिस्तान ने मना कर दिया कि हम भारत के साथ हैं अगर क्यों है और भारत की टीम भी आपको मिस्स करती है अभी इर्फान पठान की हमने वो बाइट चलाई जिसके उन्हें ने बोला उन्हें बोला कि जब भी पाकिस्तान के खिलाफ मैच हुता था हम तो गौतम गंबीर को खुला जोट है बुद्से जादा लड़ाई तो वो अफ्रीदी से हुई लड़ाई लेकिन इर्फान पठान की तो मुझे लगता है पांच ये खिलाडियों से हो रखी है लड़ाई लेकिन वो दिखाई नहीं जाती थी मेरी लड़ाईयां दिखाई जाती है वो ही फरक है सिर्फ एक बार आपको मतलब बोला जाता था कि पाकि सानाग पर नहीं रहता कि आप जीतने के लिए खेलते हैं और जीतने के बाद कभी मेरी और पाकिस्तान का मैच हो तो एक पोस्टर चार पोस्टर हमें जरूर दिख जाते हैं जिसमें कहते हैं एक गंबीर काफी है कि मीडिया ऐसा बोलते क्याते हैं यह आप लोग भी जाना चाहेंगे ना यह मीडिया को टी आर्पी मिलती है और कोई कारण नहीं है अब मैं बॉलिवूड और क्रिकेट पर आता हूँ हमने बॉलिवूड और क्रिकेट की बड़ी जोडी देखी है मनसूर अली खान शिर्मीरा ठैकोर हर्वजन सिंग घीता बसरा विराट कोली लुगमे और अथिया शेटी इसको आप कैसे मानते हैं और क्या आपका जुगाव कभी बॉलिवूड के साथ नहीं रहा नहीं मैं बहुत खुश हूं अपनी जंदगी में और दूसरी चीज़ एक लिए बहुत परसनल अल्टिमेटी बहुत परसनल डिसेजिजिन्स हैं और देखे जिन भी लोगों का आपने नाम लिया सब खुश रहने चाहिए मेरी यही भगवान से परातना है कि वो खुश रहे और अगर वो खुश हैं उससे बहतर कोई पी चीज नहीं हो सकती तो कभी आपका जुगाब नहीं रहा कभी बॉलिवुड से कभी आप जाते हों आते हों कुछ देखे ना मैं पाटी करता हूं जी ना मैंने आज तक आलकोहल टेस्ट करी ना मैंने आज तक सिगरेट को चुछ हुआ ना मैंने आज तक चाहे पी ना मैंने आज तक कॉफी पी और यह आप किसी भी खिलाडी से भी पूछ सकते हैं कि उन्होंने कभी ना मैंने चाय टेस्ट करी ना कॉफी तो जब मेरे को कोई इस तरीके का कोई शौक ही नहीं था तभी मैंने आपको बोला मैं बहुत खुश हूं अपनी जिंदगी में क्योंकि मेरे पास बहुत अच्छी मेरी फैमिली है दो बची है मेरी वाइफ मेरे मधर फादर खुश है ना बहुत ज़रूरूरूरूरू आप बनाते नहीं चाय आप पीते नहीं कउफी पीते नहीं पाटी आप करते नहीं यह बहूत बोरिंग हुछ है आप यह युवाओं को आप बोलेंगे कि एक हफ़ता ये रिजीम फॉलो करते हो जाएंगे मैं सीरिसली कहना आप किसी से भी पुछ सकते हैं बहुत बोरिंग हूँ जी अब इनसे भी हम सवाल लेंगे आपसे भी सवाल लेंगे लेकि दुबारा राजनीती पर आते हैं पॉलिटिक्स पर आते हैं इसके इलाबा उनके पास किसी तरीकी की कोई राजनीती रह नहीं गई है बोईकाट करने के इलाबा संसत बनाए वो ऐसा तो है नहीं कि आप बोईकाट करें तो आप वहाँ पर जाके बैठेंगे नहीं जब सेशन होगा हम आप जाके आग्यू भी करेंगे आप आप जाके आलेकेशन भी लगाएंगे कोई चीज एक देश के लिए इतनी बड़ी चीज बन रही है आप जाके वहाँ पर बैठी है आप जाके वहाँ पर हिस्सा बनी है इतनी बड़ी सेलिब्रेशन का आप बात कर रहे हैं, मैं 2024 की बात करता हूँ, 2024 में Modi versus all होता हुआ हम देख रहे हैं, अर्विंद केज़िवाल से लेकर, लेकीश कुमार, राहुल गांदी सब शायद एक मंच पर आएंगे, मोधी को हराने के लिए, और जब आप भी सांसत का अगला चुनाव लड़ेंगे, तो आपके सामने भी हो सकता है, कम्बाइंड ओपोजिशन आए, अगर ज़न है, और आपके सामने लड़ेंगे, कोई बात नहीं, पूरे दम से लड़ेंगे, सचाई के साथ लड़ेंगे, इमानदारी के साथ लड़ेंगे, और जो काम की है नौ साल में उस तरीके से लड़ेगर और इसी को तो लड़ाई कहते हैं जी मेरा अगला सवाल यह है कि आपके काम की तारीफ जनता हो या फिर क्रिक्स हो वो भी करते हैं पॉलिटिकल काम की तारीफ लेकिन आपी की पार्टी के एक विदायक है, वो आप पर सवाल उठाते हैं, उन्होंने ग्रे मंत्री को चिठी लिख दी, CBI, इसे जांच कराई जाएं? धिखे ऐसा नहीं है कि मेरे काम की तारीफ कृटिक्स बहुत लोग करते हैं, मेरे पूलिटिकल करियर को अभी तक बहुत क्रितिसाइस किया गिये। और वहाँ पर मेरे फादर का पिछले 35 साल से ओफिस था गांधी नगर उससे पहले 15 साल वहाँ पर लवली जी विधायक रहे कांग्रेस से और मैंने 103 बुखार में रोड शो किया था गली गली गया था क्योंकि मुझे लगता था कि जहां का मैं MP हूँ मेरे फादर का माँ पर ओफिस है पिछले 45 साल से वहाँ पर हमारा विधायक होना चीए और यह विधायक आम आदमी पार्टी से आये थे ऐसा नहीं है कि यह बीजेपी में थे आम आदमी पार्टी से यह इंपोर्ट किये गए थे इसके बावजूद अगर आप अच्छे काम को रोकेंगे अगर आप ग्रह मंत्री जी को लेटर लिखेंगे या फिर आप सीबिया इंक्वारी करवाएंगे मुझे किसी कुड़ेगर को अपने नाम करने की जुरूत नहीं है उपर वाले ने मुझे इतना दी है कि मैं बहुत सक्षम हूँ MCD हारी विधान सभा हारी पूरी ताकत जोंकने के बाद हारी Central leadership पूरी ताकत लगा रही थी लेकिन फिर भी हार गई ऐसा लगता है दिल्ली बीजेपी का जीतने कहीं मनने है और यहाँ पर में को लगता है जिम्मेदार कौन है जिम्मेदारी कोई को नहीं लेता जिम्मेदारी बिलकुल लेनी चाहिए accountability बिलकुल होनी चाहिए जो लोग top positions में बैठे थे डेली बीजेपी में उनको वो accountability लेनी चाहिए क्योंकि किसी भी organization की strength accountability होती है आप इतने बड़े network को चलाते है आपकी भी accountability है जब network अगर अच्छा नहीं करेगा तो आपसे सवाल पुछा जाएंगे अच्छा करेगा तो आपकी तारीफ होगी cricket में भी यही होता है अगर आप run नहीं बनाते तो आप drop होते run बनाते तो आपकी तारीफ होती है अब आखरी round है और यह जो round है यह तस्वीरों वाला round है इसमें हम कुछ तस्वीरे दिखाएंगे और पहले round की तस्वीरे आती है पहली तस्वीर आ रही है पहली round की तस्वीर आ रही है यह देखते कौन सी है राहुल गांदी क्या कहना चाहते है आप इनके बारे में देखें मैं बहुत जादा जानता नहीं हूँ इसने में को किसी भी व्यक्ति के बारे में परसनली बोलना अच्छा नहीं लगता लेकिन सिरफ मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि आप लड़ाई अपनी जमीन पर रहके लड़ी देश से बाहर जाके नहीं क्योंकि मैं को यही चीज़ सिखाई गई थी जब हम पहले मैं मुझे याद है मैं अपने पहले टोर पे इंडिया एक के टोर पे गया था इंग्लिड और उस टाइम मैं 17 या 18 साल का था और यह चीज़ बोली गई थी जब मैं फ्लाइट ले रहा था शाहिए वो मेरी पहली या दूसरी फ्लाइट थी पहली बार मैं UK गया था कोई भी आपसे भार कोई सवाल पूछे तो हमेशा अपने देश के बारे में अच्छा ही बोलना अगर आपको क्रिटिसाइज करना है तो वापस आके करना कोई आपके बहुत प्रसं करते हैं अर्विंद केजरीवार मेगा लूमेनियाक यह कहना चाहते हैं इसका मतलब भी समझा देता हूं जी जी एक लाइन तो बड़ा मुश्किल है मेगा लूमेनियाक का मतलब होता है जो अपने से उपर किसी और को नहीं देख सकते हैं अगली अगली तस्वीर देख लेते हैं किसकी आ रही है गवातम गंभीर और विराथ को ली यह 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 शायद वही तस्वीर है जिसमें आपने अपना मैन अफ़ दे मैच शायद दी दिया था लॉड ऑफ रिस्पेक्ट अगला राउंड है वो गुबली राउंड है आपकी राए में कोली और गांगुली में से जादा एग्रेसिफ कैप्टन कौन था मैं ना ज्यादा गूली के अंडर खेला? नहीं मैं गांगूली के अंडर खेला तो बड़ा मुश्किल है इस सवाल का जवाब देना आप इसे उनके बारे में पूछी कि मैं सबसे अग्रेसिफ कप्तान किसके अंडर खेला ता मैं उसका जवाब शहाया है किसके अंडर अनिल कुमले विपक्ष के लिए बेहतर पी एम उमीदबार कौन हो सकता है राहूल या केजरीवाल तीक यह तो अपोजिशन ही इसका जवाब दे पाएगा पहली बात तो यह है कि उनको पहले डिकलेर करना बड़ा जुरूरी है डिकलेर कर पाएगे निकलेर को क देगे इसका जवाब तो मुझे तेहाड में जाना पड़ेगा तब ही दे पाऊंगा और आपको कोई विचार नहीं है अगला राउंड जो है वो है जर्ज वर्सिस गंभीर और कुछ लड़किया है वो सवाल पूछना चाहती है क्या सवाल है आपके पूछ सकती है एक करके सब मेरा क्वेश्चिन है कि आपकी कौन सी फेवरेट एक्टरस है तीन ऑप्शन है मेरे पास हां जी तो पहली है दिपिका पड़कून और दूसरी है अनुष्का शर्मा और तीसरी है परनीती चोपड़ा तो कौन सी फेवरेट आपकी अब बताईए बहुत जादा मूवी कि इन तीनों में से परनीती दिपिका और अनुष्का में से कोई अजर मेरे को अभी याद आए तो परनीती चोपड़ा बिकॉस केसरी में उनकी बहुत अच्छी आक्टिंग ती जी एक और सवाल है जी जी पूछे सवाल क्या है से मेरा सवाल आप से यह है कि जब आपकी वाइफ आश्रमाम आपसे नाराज हो जाती है तो आपुने कैसे मनाते हैं मैं कैसे मनाता हूँ है मैं अचलि मनाता नहीं हूँ उपने अपने डि तृप ज़ा जाद इंसनीरिके में को मनाने की नहीं हैं अभी तक तो यही आगे कुछ नहीं पता कि 11 साल हो गये हैं तो हम शोर अभी तक इतना कोई जादा मनानी की जरूत पड़ी है कभी गाना वाना भी निगाया उनके लिए ना गाया ना ना चा जी ना मनाया जा मनाया चलिए एक और सवाल सर आपकी शादी में सबसे पहले किसने किसको प्रपोस किया था अब बताईए आप तो मझे गहे थे कि यह जाला बड़ी बाउंसर जो मैं अभी आई-पील में खेलके आया हूं उससे बड़ी है बताईए नताशा ने नताशा ने प्रपोस किया था चलिए आप लोगों ने कुछ ख्वाइश भी रखते हैं वहीं क्या है आपकी ख्वाइश है है सर हमारी ख्वाइश कि हम बजपन से क्रिकेट खेलते आरे और आपको देख रहा है लेकिन मेरा एक तामन्ना है कि सर मैं गिन फेकू और आप कोई 6 या कोई बाउंडरी मारे बाउंडरी मारें क्या दा आपका अल्कित वारी तो अंकित वारी मैं कमेंटेटर बंजाता हूं करो तो अंकित वारी गौतम गंभीर को बॉल डाने जा रहे हैं लेट्स सी ऑट आपन्स अंकित वारी बॉल इन वोड शू अंगी तृटर कवाइश फूल्ड़ ने जरू का पाने वाला है ठीक आपका बहुत बहुत शुक्रिया गौतम गंबीर हमारे साथ आने के लिए बात करने के लिए और तिवाली जी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया बढ़ी अच्छी बॉलिंग डाली मैं आप दमैसे हम पर नहीं दे रहें लेकिन आज का मैं अप दमैस अगर कोई है तो वो थैंक्यों समग्च